You open my eyes, and I'm ready to go. Let me into
On the road, I got what they waiting for. Nothing, dog, get your soul. Just tell 'em ain't
episode के स्टार्ट में हमें सिस्टर आयरिस को दिखाया जाता है, जो कि नहा धोकर प्रेयर कर रही होती है और अपने पास्ट के बारे में सोच रही होती है, जहां पर वो एक चर्च में काफी बड़े ग्रुप के साथ रहती है और वहां पर उसकी बड़ी बहन के तौर पर उसके साथ प्रिंसेस हिबाना रहती है। जिसके बाद हमें देखने के लिए मिलता है कि उनकी एक फैमिली फोटो क्लिक की जाती है, जिसे आयरिस अपने सीने से लगाकर रखती है और वहीं उनके पास्ट में क्या इंसिडेंट हुआ इसके बारे में हमें पता चल पाता। इसके पहले ही वहां पर शिनरा पहुंच गया होता है, जिसे देखकर आयरिस शर्मा गई होती है। वहीं पर शिनरा आयरिस से माफी मांग रहा होता है उसे डिस्टर्ब करने के लिए, पर साथ ही साथ वो उससे पूछता है कि यदि वो किसी चीज को लेकर परेशान है तो वो उससे बातें शेयर कर सकती है, जिस पर सिस्टर आयरिस कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है और उसके बारे में सोचने के लिए धन्यवाद बोलकर वो वहां से चली गई होती है। जिसके बाद हमें कैप्टन ओबी को दिखाया जाता है, जो कि अपनी पूरी गैंग से कह रहे होते हैं कि fire force कंपनी फाइव में कुछ तो लोचा चल रहा है और उन्हें छानबीन कर कर पता लगाना होगा कि fire force कंपनी फाइव के अंदर क्या खिचड़ी पक रही है। जिसके बाद वाइस कैप्टन हिनुआ अपनी टीम को इंस्ट्रक्शन दे रहे होते हैं कि वो किस तरीके से fire force कंपनी फाइव के खिलाफ एविडेंस इकट्ठा करें, पर वहीं पर अपनी पूरी गैंग हिनुआ की कोई भी बातों को नहीं सुन रहे होते, जहां पर आर्थर अपनी अलग ही दुनिया में खोया हुआ रहता है और उसे लगता है कि चिड़िया उसकी कैसल पर अटैक करने वाली है। वहीं पर शिनरा और माकी भी आपस में बात करने के लिए लगे हुए रहते हैं। इस चीज को देखकर वाइस कैप्टन हिनुआ की शटक गई होती है और वो गन को शिनरा के ऊपर पॉइंट कर देते हैं, जिसे देखकर शिनरा कहता है कि क्या वो उसे शूट तो नहीं करने वाले, जिस पर वाइस कैप्टन हिनुआ कहते हैं कि क्या उसे सच में ऐसा लगता है कि वो उसे शूट नहीं कर सकते, और ये बोलते साथ ही हिनुआ शिनरा को शूट कर देते हैं, जिसके चलते ही शिनरा चिल्लाना स्टार्ट कर देता है। पर जब उसकी नजर अपने पैर पे जाती है तो उसे बिल्कुल भी चोट नहीं आई होती और उसे बस इतना ही दर्द हो रहा होता है जैसे कि एक रबर बुलेट उसे हिट की हो। जिसके चलते ही वो हिनुआ से पूछता है कि क्या ये बुलेट नकली थी, जिस पर माकी बताती है कि नहीं, ये बिल्कुल ओरिजिनल बुलेट थी और वो इसलिए इंजर्ड नहीं हुआ क्योंकि माकी की तरह ही हिनुआ एक सेकेंड जनरेशन के फायर फाइटर हैं जो कि सिर्फ आग को ही कंट्रोल कर सकते हैं। इसके चलते ही जब भी वो एक बुलेट फायर करते हैं तो उस फायर से जनरेट हुई बुलेट को वो किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं और डिसाइड कर सकते हैं कि कितनी तेजी से वो बुलेट किसी टारगेट को हिट करेगी, जैसे कि ये बुलेट अभी काफी सॉफ्टली शिनरा को हिट की। Then vice captain Hinowa Shinra से कह रहे होते हैं कि फायर फाइटर को अपनी एक यूनिक एबिलिटी रखना चाहिए जो कि बाकियों से उसे स्टैंड आउट करे और साथ ही साथ अपने सराउंडिंग के हिसाब से अपने पावर को यूज भी करते आना चाहिए, जो कि शिनरा कर सकता है पर आर्थर नहीं कर सकता। वहीं हमें आर्थर को दिखाया जाता है जो कि छिपकली को देखकर कह रहा होता है कि वो इस ड्रैगन को कहीं कभी नहीं छोड़ेगा, जिसे देखकर शिनरा कह रहा होता है कि वो अभी छोटा बच्चा ही है। इसके बाद शिनरा अपने वाइस कैप्टन हिनुआ से पूछ रहा होता है कि fire force कंपनी फाइव की प्रिंसेस हिबाना के साथ कुछ तो लफड़ा है और वो अपने अंदर काफी सारी राज छुपा कर रखी हुई है, जिस पर हिनुआ कह रहे होते हैं कि fire force कंपनी फाइव की कैप्टन प्रिंसेस हिबाना एक रिसर्चर है जो कि काफी अच्छी research करती है और इसी के चलते ही हाजिमा इंडस्ट्री उसे सीधे सपोर्ट करती है और ओवरनाइट ही वो fire force कंपनी फाइव की कैप्टन भी बन गई, जिसके चलते ही अपनी कंपनी एट को उसके ऊपर काफी ज्यादा शक हो रहा होता है। जिसके चलते ही शिनरा पूछता भी है कि क्या ह्यूमन कंबशन यानी कि एक इन्फर्नल बनाने के पीछे fire force कंपनी फाइव का हाथ हो सकता है, जिस पर हिनुआ कह रहे होते हैं कि शायद ये ऐसा हो भी सकता है पर वो श्योर नहीं है, पर जब वो fire force कंपनी फाइव के ऊपर छानबीन करेंगे तो वो इस चीज का भी पता लगा लेंगे और उस टाइम पे उसे शिनरा और आर्थर की पावर की काफी ज्यादा नीड होगी। अदर साइड हमें प्रिंसेस हिबाना को दिखाया जाता है जो कि प्रीवियस एपिसोड के इन्फर्नल के ऊपर research कर रही होती है, जहां पर इन्फर्नल उससे रहम की भीख मांग रहा होता है, पर फिर भी प्रिंसेस हिबाना उसके ऊपर कंटिन्यू research कर रही होती है और कहती है कि वो सारे उसके जूती चाटने के लायक ही हैं। जहां पर हमें पता चलता है कि हिबाना के पास सच में प्रिंसेस कॉम्प्लेक्स है, इसके चलते ही वो बाकी लोगों को अपने से बहुत ही कम इंपॉर्टेंस और काफी नीचे देखती है। इसके बाद हमें शिनरा को दिखाया जाता है जो कि अभी भी सिस्टर आयरिस के बारे में सोच रहा होता है, क्योंकि जब उसने सिस्टर आयरिस को देखा था तो वो काफी ज्यादा इमोशनल लग रही होती है। इसी के चलते ही वो इस चीज के बारे में आर्थर से बात करने की कोशिश करता है, पर आर्थर अपने अलग ही दुनिया में जी रहा होता है। इसी बीच वहां पर माकी पहुंच गई होती है जो कि उनसे पूछती है कि क्या उन लोगों ने सिस्टर आयरिस को देखा है, क्योंकि सिस्टर आयरिस उन्हें नहीं मिल रही होती। वहीं आयरिस fire force company five में प्रिंसेस हिबाना से मिलने आई होती है और उसे समझा रही होती है कि वो जो भी research कर रही है वो ऐसा ना करे, क्योंकि वो लोग एक काफी अच्छी सिस्टर्स थी। वहीं पर सिस्टर वाले कपड़े में देखकर प्रिंसेस हिबाना सबसे पहले तो आयरिस के कपड़े जला देती है और उससे कह रही होती है कि वो ऐसे कपड़े में यहाँ पर क्यों आई है। और वहीं हमें समझ में आता है कि प्रिंसेस हिबाना जब सिस्टर थी तो उनके साथ कुछ तो ऐसा इंसिडेंट हुआ था जिसके चलते ही उसका भगवान पे सही भरोसा उठ गया है। वहीं वो आयरिस से कह रही होती है कि इस दुनिया में भगवान नहीं बल्कि डेविल्स होते हैं और वो सारे लोग ही डेविल्स हैं। वहीं पर वो आयरिस से कह रही होती है कि वो उसका फायदा उठाकर ही fire force कंपनी एट को धूल में मिला देगी। वहीं पर हमें एक ब्लास्ट की आवाज सुनाई देती है और इसके बाद शिनरा fire force कंपनी फाइव में आ चुका होता है। इसी बीच fire force कंपनी एट के सारे मेंबर वहां पहुंच गए होते हैं जो कि सिस्टर आयरिस को ढूंढने के साथ साथ fire force कंपनी फाइव में क्या चल रहा है उसकी छानबीन करने भी आए होते हैं, जो कि शिनरा से कहते हैं कि वो अपने डेविल्स फुट का यूज कर कर सिस्टर आयरिस को ढूंढे और वहां पर आर्थर उसका पूरा सपोर्ट करे। साथ ही साथ वो लोग मिलकर सारे fire force कंपनी फाइव के पंटर को जब तक संभाल लेंगे। जिसके बाद शिनरा और आर्थर आगे बढ़ रहे होते हैं और वहीं पर वाइस कैप्टन हिनुआ अपनी पूरी पावर के साथ fire force कंपनी फाइव के पंटरों की छुट्टी कर रहे होते हैं और उन्हें शूट कर कर बेहोश करते जा रहे होते हैं। वहीं हमें आर्थर को दिखाया जाता है जो कि शिनरा को फॉलो कर रहा होता है। इसी बीच उसे एक बुढ़ऊ नजर आता है जिसके साथ प्रीवियस एपिसोड वाला इन्फर्नल मौजूद होता है और वहीं बुढ़ऊ ने ऐसे ड्रग का यूज किया होता है जिसके चलते ही इन्फर्नल काफी पावरफुल हो गया होता है, साथ ही साथ उस बुढ़ऊ की सारी बातें मान रहा होता है। जिसके बाद हमें माकी और हिनुवा को दिखाया जाता है, जिसके ऊपर fire force कंपनी फाइव का एक मेंबर बबल की मदद से ब्लास्ट कर देता है, पर माकी पहले ही उसके अटैक को सेंस कर कर अपनी पावर की मदद से उसके ब्लास्ट को पूरी तरीके से कंट्रोल कर लेती है और बच जाती है। वहीं पर हमें पता चलता है कि वो मेंबर अपने बबल गम में अपनी पावर को स्टोर कर कर उनके पास भेज रहा होता है और जैसे ही वो बबल पूरी तरीके से ऑक्सीजन के संपर्क में आती है तो वो काफी बड़ी ब्लास्ट करती है। वहीं हमें देखने के लिए मिलता है कि हिनुवा माकी से कह रहा होता है कि ये अटैक कहां से किया जा रहा है, तो माकी बताती है कि वेयर हाउस से ये सारे अटैक हो रहे हैं। इस चीज को सुनते साथ ही हिनुवा अपनी सारी बुलेट को हवा में फायर कर देता है और उन्हें कंट्रोल कर कर उस बंदे के ऊपर अटैक करता है, जिससे उस बंदे को लग रहा होता है कि वो अंधे की तरह किसे शूट कर रहा है। पर तभी हमें देखने के लिए मिलता है कि वो सारी बुलेट पूरे वेयर हाउस में फैल गई होती है और घूम फिर के उस बंदे के ऊपर आकर टकराती है, जिसके चलते वो बंदा वहीं बेहोश हो गया होता है। जिसके बाद माकी और हिनवा आगे बढ़ने ही वाले होते हैं। इसी बीच वहां पर fire force कंपनी फाइव की त्रिदेविया आ गई होती है। वही त्रिदेविया अपनी टीम के ऊपर अटैक करती है तो माकी अकेले ही उन्हें आराम से हैंडल कर लेती है और उनकी बैंड बचा चुकी होती है। वहीं पर हिनवा ढूंढ रहे होते हैं कि यहाँ पर और कोई तो नहीं बचा है। तभी हमें देखने के लिए मिलता है कि त्रिदेवियों में से एक डर के मारे छुप गई होती है। जिसके बाद हमें आर्थर को दिखाया जाता है, जिसका सामना इन्फर्नल से होता है, पर वो इन्फर्नल आर्थर के ऊपर भारी पड़ रहा होता है क्योंकि आर्थर ने अपने एक्सकैलिबर को लेफ्ट हैंड में पकड़ा हुआ होता है। वहां पर वो कंटिन्यू उस इन्फर्नल से फाइट करने की कोशिश कर रहा होता है, पर इन्फर्नल आर्थर की अच्छी खासी बैंड बजाता है। जहां पर आर्थर को समझ में नहीं आ रहा होता कि वो अपने फॉर्म में क्यों नहीं आ पा रहा है। जहां पर इन्फर्नल कहता है कि वो मरने के बाद खुद से ये चीज पूछ ले और वो अपनी बड़े से ब्लास्ट का यूज करने वाला होता है आर्थर को मारने के लिए। तभी आर्थर को समझ में आता है कि वो तो राइट हैंडेड है, तो उसने अपने एक्सकैलिबर को लेफ्ट हैंड में क्यों पकड़ा है। इसके तुरंत बाद वो अपने एक्सकैलिबर को राइट हैंड में लेता है और दौड़कर उस इन्फर्नल की तरफ बढ़ता है और अपने एक सिंगल शॉट से ही उस इन्फर्नल का काम तमाम कर देता है। जिस चीज को देखते साथ ही बड़ों के पसीने छूट गए होते हैं। और इसके बाद हमें शिनरा को दिखाया जाता है जो कि fire force कंपनी फाइव के हेडक्वार्टर पहुंच गया होता है, जहां पर प्रिंसेस हिबाना होती है और वो उससे फाइट करने के लिए तैयार हो ही रहा होता है। इसी बीच एपिसोड का एंड हो गया होता है।